हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Royal Enfield Himalayan 450 और Yezdi Adventure bike के बीच के डिफरेंस के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप न्यू bikes लेने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो पूरा देख कर ही जाइएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इन दोनों bikes के प्राइस, इंजन और स्पेसिफिकेशन के बारे में, और इससे आपको एक बेसिक आइडिया लग जाएगा कि कौन सी बाइक आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। तो चलिए शुरू करते हैं, वीडियो के आखिरी तक बने रहिएगा। दोस्तों, हम बता दें, रॉयल एनफील्ड ने लंबे इंतजार के बाद अपने बहुप्रतीक्षित बाइक हिमालयन 450 को भारतीय बाजार में लॉन्च कर दिया है। इसके लॉन्च के साथ ही कंपनी ने पहले से ही बिक्री पर मौजूद हिमालयन 411 को डिसकंटिन्यू कर दिया है। रॉयल एनफील्ड की ये नई नवेली पेशकश इंडियन मार्केट में सीधे तौर पर Yezdi Adventure को टक्कर देने वाली है। तो आइए हम इनके बारे में थोड़ा और डिटेल में समझ लेते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं इनके बीच के प्राइस के डिफरेंस के बारे में। दोस्तों, हम बता दें, हिमालयन 450 की प्राइस दो लाख उनहत्तर हज़ार रुपये से शुरू होती है, जबकि Yezdi Adventure की प्राइस दो लाख सोलह हज़ार रुपये से शुरू होती है। दोनों ही कीमतें एक शोरूम पर अवेलेबल है। अब हम बात करते हैं इनके डिज़ाइन के बारे में। दोस्तों, अगर हम इनके डिज़ाइन की बात करें तो दोनों एडवेंचर टूर में डिज़ाइन लैंग्वेज से ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका करते हैं। हालांकि हिमालयन की अब अधिक बेहतर रोड प्रेजेंस बन गई है और इसका कारण बड़ा फ्यूल टैंक और बाइक का अधिक रेशियो है। इसके अलावा दोनों मोटरसाइकिल विंड स्क्रीन, गोलाकार एलईडी हेडलैम्प और अपस्वेप्ट एग्जॉस्ट और स्लिट सीट सेटअप के साथ आती है। अब हम बात करते हैं इनके बीच के स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों, अगर इनके बीच की स्पेसिफिकेशन की अगर हम बात करें तो Himalayan all LED lighting, riding mode, ride by wire, switchable ABS, Bluetooth connectivity और एक नए टीएफटी इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के साथ आती है जो पूर्ण मानचित्र पेश करता है। इसके अलावा Yezdi Adventure एक digital instrument cluster, Bluetooth connectivity के साथ turn by turn navigation, all LED lighting और स्विचेबल एबीएस के साथ आती है। अब दोस्तों, हम बात कर लेते हैं इनके बीच के इंजन के बारे में। दोस्तों, अगर हम इनके इंजन की बात करें तो हिमालयन की नई पीढ़ी ने चीज़ों को मसालेदार बना दिया है। दोनों इंजन अब लिक्विड कूल्ड है, लेकिन हिमालयन में बड़ा इंजन दिया गया है। रिजल्ट के बाद अगर हम देखें तो ये लगभग 40 bhp की पावर जनरेट करता है, जबकि Yezdi 29 bhp का पावर जनरेट करता है। दोनों के टॉर्क आउटपुट में भी बड़ा अंतर है। Royal Enfield Himalayan का इंजन 4 न्यूटन मीटर का टॉर्क उत्पन्न करता है, जबकि Yezdi 29 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। दोनों मोटरसाइकिलों का गियर बॉक्स सिक्स स्पीड यूनिट से जुड़े हुए हैं, जिसमें स्लिप एंड असिस्ट क्लच मिलता है। अब दोस्तों अगर हम इनके हार्डवेयर की बात करें तो हिमालयन 450 के फ्रंट में अप साइड डाउन फॉक्स और रियर में गैस गैस चार्ज मोनोशॉक का उपयोग किया गया है। दूसरी ओर Yezdi Adventure के फ्रंट में टेलीस्कोप फॉक्स और रियर में मोनोशॉक का यूज़ किया गया है। दोनों मोटरसाइकिल पर ब्रेकिंग का काम आगे और पीछे एक डिस्क द्वारा किया जाता है। तो दोस्तों ये एक छोटा सा डिफरेंसेस वीडियो थे जो कि Royal Enfield Himalayan 450 और Yezdi Adventure के बीच में। दोस्तों अगर आप इन दोनों में से कोई भी बाइक खरीदने जा रहे हैं तो आप ये वीडियो को देख के आपको एक बेसिक आइडिया तो मिल ही गया होगा कि आपको कौन सी बाइक आपके लिए प्रेफरेबल होगी। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। किसी प्रकार का कमेंट या किसी प्रकार का सजेशन या क्वेरीज हैं तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।